Hello guys, I am ak gautam. You are watching my YouTube channel Ak Legal. Today we are going to discuss General Defences in Law of Tort. This is the most important topic of law of tort. इन सबको हम एक एक करके देखेंगे कि इसमें क्या-क्या डिफेंसेस हैं और हम एक एक करके इन सारे डिफेंसेस को समझेंगे। तो सबसे पहले आते हैं वोलेंटी नॉन फिट इंजूरिया में। इसमें क्या है, जब कोई Plaintiff अपनी कंसेंट से कोई कार्य करता है, उसके रिजल्ट में उसे कुछ इंजरी होती है, वो डैमेजेस क्लेम नहीं कर सकता। सेकंड, Act of God. कोई भी ऐसी चीज जो नेचुरल फोर्स के वजह से लॉस में आई हो तो वो Act of God में आती है। Plaintiff, अगर Plaintiff की खुद की गलती है तो भी वो डैमेज क्लेम नहीं कर सकता। Inevitable accident, ऐसा कोई एक्सीडेंट जिसे रोका ही ना जा सके, अगर कोई ऐसा एक्सीडेंट होता है तो भी ये डिफेंस में आता है। Private defence, अपने Private defence के लिए हम सामने वाले को इंजरी पहुँचा सकते हैं और Private defence का यूज कर सकते हैं, बट ध्यान रहे एक रीजनेबल फोर्स होनी चाहिए। Necessity, किसी बड़े हार्म को बचाने के लिए, किसी बड़े हार्म को बचाने के लिए जब हम कोई छोटा सा डैमेज क्लेम कर देते हैं तो ये Necessity में आ जाता है कि हमने एक बड़े हार्म को बचाने के लिए इंटेंशनली कोई चीज करी है। Statutory Authority, कोई एक्ट, किसी स्टैट्यूट या एक्ट जो अथॉरिटी देता है, अगर उससे कोई डैमेज होता है तो भी ये डिफेंस के अंदर में आता है। इनको हम एक एक करके डिटेल में समझेंगे। वोलेंटी नॉन फिट इंजूरिया और Act of God के लिए हमने एक सेपरेट वीडियो अलग-अलग बनाया है, बाकी सारे हम इसी वीडियो में समझेंगे। देखते हैं Plaintiff the Wrongdoer. अब इसे समझते हैं, अगर Plaintiff की खुद की गलती है, कोई वो एक्ट कर रहा है उसमें उसकी खुद की गलती है, तो वो सामने वाले से डैमेजेस क्लेम नहीं करेगा। No court will aid a person who found his cause of action upon an immoral or an illegal act. कोई भी अदालत उस व्यक्ति की सहायता नहीं करेगी जिसके खुद का कार्य अनैतिक या अवैध पाया जाता है। इसका एक मैक्सिम देखते हैं, ex turpi causa non oritur action, which means from an immoral act cause no action arise, जिसका मतलब है अनैतिक कारण से कोई एक्शन उत्पन्न नहीं होता। अगर कोई इमोरल कोज है तो कोई एक्शन क्लेम नहीं हो सकता। इसका एक केस से समझते हैं अच्छे से। पिट वर्सेस हंट का केस है। इस केस में क्या होता है, एक साल का, एक अट्ठारह साल का राइडर होता है और सोलह साल के बच्चे को इनकरेज करता है तेज ड्राइविंग करने के लिए, जिस वजह से कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे यंग बच्चा जो होता है उसमें उसकी डेथ हो जाती है और जो बड़ा वाला अट्ठारह साल का लड़का होता है उसे सीरियस इंजरी होती है। तो वो डिसीज के रिलेटिव से कंपनसेशन क्लेम करता है। तो कोर्ट इसमें इस प्ली को रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि इस केस में क्या होता है, जो Plaintiff होता है उसकी खुद की ही गलती होती है, उसका खुद का एक्ट ही इमोरल होता है।
चलिए ये समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट देखते हैं inevitable accident. Inevitable accident मतलब जो चीज रोकी ना जा सके, जो एक्सीडेंट रोका ना जा सके, अनएक्सपेक्टेड इंजरी। अनएक्सपेक्टेड कोई इंजरी होती है if the could not have been foreseen and avoided, जिसे रोका ना जा सके। In speed of reasonable care, ये ध्यान रखने वाली बात है कि उसके साथ एक रीजनेबल केयर पूरी अपनाई गई हो। अगर इस रीजनेबल केयर होते हुए भी वो एक्सीडेंट हुआ है तो वो inevitable accident माना जाएगा। In such cases defendant will not liable, जो डिफेंडेंट है वो लाइबल नहीं होगा। If they had no intention, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, उसकी इंटेंशन नहीं होनी चाहिए। इसमें एक केस है स्टेनले वर्सेस पोवल। इस केस में क्या होता है, दो लोग तीतर को मारने जंगल में जाते हैं, दोनों दोस्त होते हैं, और जंगल में जाके एक फायर करता है, डिफेंडेंट जो होता है वो फायर करता है और गोली एक पेड़ से टकराकर Plaintiff के लग जाती है, जिसकी वजह से उसे सीरियस इंजरी होती है। अब इसमें कोर्ट ये हेल्ड करता है कि ये एक्सीडेंट Inevitable था, क्योंकि वो गोली चलाता है और वो पेड़ से टकरा के वापस आया था, उस गोली को रोक तो सकता नहीं। जैसे कि आपने एक welcome film भी देखी होगी जिसमें कैटरीना कैफ जब ऊपर गोली चलाती है और पंखे से लग के उसके लग जाती है, तो सेम यही केस है ये भी एक तरीके का। अब Inevitable accident आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं Private Defence. जी हाँ, Private Defence हमने सबने सुना है। Private Defence एक अच्छा डिफेंस होता है, स्ट्रॉन्ग डिफेंस होता है और एक वेल नोन है। No action is maintainable for damage done in exercise one's right in private defence और पर्सन और प्रॉपर्टी। आप बिल्कुल अपनी प्रॉपर्टी को और पर्सन को डिफेंस कर सकते हैं। The law permit use of reasonable force, पर इंपॉर्टेंट चीज ये रीजनेबल फोर्स। इसका मतलब हम एक चीज समझेंगे, मतलब कोई आपके घर में ट्रेसपास कर रहा है, इसका मतलब ये तो नहीं आप उसे जान से मार दोगे। जो रीजनेबल फोर्स है ना वही अप्लाई होनी चाहिए जितना आपका राइट वॉयलेट हो रहा है, क्योंकि ट्रेसपासेस के भी कुछ राइट है। इसको एक केस से समझते हैं। इस केस में क्या होता है, डिफेंडेंट बिना किसी नोटिस के चारों ओर स्प्रिंग गन लगा देता है, मतलब बिना किसी नोटिस लगाए हुए अपने एरिया में स्प्रिंग गन लगा देता है। Plaintiff इस बात से अनजान होते हुए उसमें घुस जाता है और वो उससे सीरियस इंजरी होती है, वो घायल हो जाता है। इसमें कोर्ट हेल्ड करती है कि बिना किसी नोटिस के स्प्रिंग गन लगाना Private Defence के अंडर में नहीं आएगा। अगर वो नोटिस लगा देता पहले तो वो Private Defence के अंडर में आ जाता। नेक्स्ट हम देखते हैं Necessity. Necessity का सिंपल मीनिंग यही है कि जब आपके पास दो चॉइस है, एक जगह बड़ा हार्म हो रहा है, एक जगह छोटा हार्म हो रहा है, तो आप ऑब्वियसली बड़े हार्म को बचाने के लिए इंटेंशनली छोटे हार्म को कर देंगे। तो an act causing damage if done under necessity to prevent a greater evil is not actionable through harm was caused intentionally. मतलब एक बड़े ग्रेटर एविल को बचाने के लिए आप अगर कोई डैमेज कर देते हैं, चाहे वो इंटेंशन, इंटेंशनली किया गया हो, तो भी आपने आपको ये डिफेंस होगा Necessity का।
The exception of necessity is based on the maxim, एक मैक्सिम है salus populi est suprema lex, the welfare of people is a supreme law. मतलब वेलफेयर ऑफ पीपल के लिए वो हमेशा सुप्रीम लॉ माना जाता है। इसको भी एक केस से समझते हैं। कोप वर्सेस शार्प का केस है। इस केस में क्या होता है, एक घर में आग लगी होती है, आग को आसपास की भूमि में फैलने को रोकने के लिए डिफेंडेंट Plaintiff के एर घर में ट्रेसपास कर देता है। अब वो जो Plaintiff होता है वो शू कर देता है ट्रेसपास के लिए, तो कोर्ट हेल्ड करता है इसमें Plaintiff बड़े नुकसान को बचाने के लिए ट्रेसपास किया था, मतलब जो आग लग रही थी घर में ताकि वो दूसरे घर और, और जगह ना फैले, उसे बचाने के लिए ट्रेसपास उसे करना पड़ा, इसलिए ये Necessity के डिफेंस में फॉल करेगा। अब हम लास्ट देखेंगे Statutory Authority. जी हाँ, act authorised by any act और स्टैट्यूट इज नॉट एक्शनेबल। कोई भी एक्ट ऑथोराइज्ड है बाय एक्ट और स्टैट्यूट से, तो उसके जो डैमेज होंगे इसमें वो एक्शनेबल नहीं होंगे, even if, even if it would constitute a tort. It is a complete defence, ये एक कंप्लीट डिफेंस है। But injury party has a remedy of claiming compensation as provided in the act. जो एक्ट के तहत जो कंपनसेशन प्रोवाइड किए गए हैं स्टैट्यूट में, उसके जरिए वो कंपनसेशन क्लेम कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये सारा वीडियो समझ में आ गया होगा और काफ़ी ये जितने भी हैं सारे क्लियर हो गए होंगे। और बचे volenti non fit injuria और Act of God के लिए हमने सेपरेट वीडियो बनाया है, उसमें आपको ये समझाएंगे। Thank you guys.